Hello friends, welcome to my channel ACIS classes. तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे हमारे थंबनेल पर कि बिहार बोर्ड सबसे पहले जारी करेगा मैट्रिक का रिज़ल्ट। तो ये ये जो खबर आ रही है ये बिहार बोर्ड के ऑफिशियल साइट से आ रही है और इस पे जो है सो हिंदुस्तान पेपर में जो है सो इस पे विस्तारित रूप से बताया गया है कैसे यह सबसे पहले जो है सो रिज़ल्ट जारी करेगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग क्या है खबर। बिहार बोर्ड 10th result 2020 corona संकट में भी सबसे पहले मैट्रिक रिजल्ट जारी करेगा बिहार बोर्ड। तो बिहार बोर्ड दसवीं के रिजल्ट इस बार CBSE, UP board, M MP board जैसे तमाम बोर्ड से पहले जारी कर बाजी मार सकता है, क्योंकि लॉकडाउन के कारण सीबीएसई की कुछ परीक्षाएँ लटकी हुई हैं तो कुछ बोर्डों की अभी सभी उत्तर पुस्तिकाएँ भी नहीं जाची जा सकी है। ऐसे में बिहार बोर्ड दसवीं का रिजल्ट जारी कर का जारी कर सबसे जल्दी रिजल्ट देने का रिकॉर्ड बना सकता है। मई के पहले सप्ताह में जारी हो सकता है नतीजे। नोट करने वाली बात है कि मई के पहले सप्ताह में जारी हो सकता है नतीजे। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने 16 अप्रैल को मीडिया को जानकारी दी थी कि 3 मई के बाद यदि लॉकडाउन का समय और नहीं बढ़ाया जाता है तो बोर्ड तीन बोर्ड तीन कई के तीन मई के बाद किसी भी दिन मैट्रिक के नतीजे घोषित कर दिए जाएंगे, यानी मई के पहले या दूसरे सप्ताह में बिहार बोर्ड दसवीं के नतीजे जारी कर दिए जाएंगे। उन्होंने बताया था बताया कि बताया कि कि पचहत्तर प्रतिशत मूल्यांकन कार्य हो चुका है, इसलिए हमें आगे की प्रक्रिया पूरी करने में सिर्फ तीन से चार दिन लगेंगे। पिछले साल अस्सी दशमलव सात तीन फीसदी परीक्षार्थी हुए थे पास। तो पिछले साल की बात करें तो यहाँ पे जो है सो दसवीं बोर्ड में जो है सो अस्सी दशमलव सात तीन प्रतिशत छात्रों को सफलता मिली थी और और उस समय जो है सो सोलह लाख साठ हज़ार छः सौ नौ छात्र छात्राओं ने परीक्षा का फॉर्म भरा था, जिसमें से तिरासी हज़ार आठ लाख सैंतीस हज़ार पचहत्तर छात्राएँ थी, तो वहीं आठ लाख तेईस हज़ार पाँच सौ चौंतीस छात्र थे। चौबीस मार्च 2020 को जारी हुए थे बारहवीं के नतीजे। तो इस बार के आप लोग जान रहे होंगे कि इस बार जो है सो रिजल्ट अगर इंटर का देखा जाए तो वो 24 मार्च को जारी कर दिया गया था। तो उसके बारे में हम लोग पहले ही बहुत सारा कुछ जान चुके हैं। धन्यवाद हमारे वीडियो को देखने के लिए।